नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं Neeraj और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल techsahihai. तो फ्रेंड्स, आज एक नई वीडियो लेकर आप सबके सामने फिर से हाजिर हूं। वीडियो का टॉपिक है इंस्टाग्राम से रिलेटेड, जैसा कि आप लोग थंबनेल देखकर समझ ही गए होंगे। तो टॉपिक है किस तरह से आप अपने इंस्टाग्राम के अकाउंट को जो कि आपने डिलीट कर दिया है उसको कैसे रिकवर कर सकते हैं। तो लास्ट वीडियो मैंने बनाया था कि किस तरह से आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं। तो उम्मीद है वो वीडियो आप लोगों ने देखा होगा और आप सीख गए होंगे। तो उस वीडियो में कई लोगों की ये क्वेरी आई थी कि सर वीडियो डिलीट करना तो आपने सिखा दिया, बट अगर गलती से कभी हमारा अकाउंट डिलीट हो जाता है या जानबूझकर हमने अकाउंट डिलीट कर दिया, बट कुछ समय के बाद हमको ये लगता है यार नहीं, हमने बहुत बड़ी गलती कर दी है और अकाउंट हमको वापस चाहिए, तो किस तरह से आप उस अकाउंट को दोबारा से रिकवर कर सकते हैं। तो इसी के ऊपर आज का वीडियो है। तो इसके लिए हम चलेंगे अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर और वहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा किस तरह से आप अपने डिलीट किए हुए इंस्टाग्राम के अकाउंट को दोबारा से रिकवर कर सकते हैं। तो गाइज़, वीडियो अगर पसंद आता है तो यार वीडियो को लाइक किए हुए बिना बिल्कुल मत जाइएगा, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को ऑल पर जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए गाइज, बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो।
तो गाइज़ यहाँ पर हमने इंस्टाग्राम का अकाउंट अपना ओपन कर लिया है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ। आप नीचे देखिए, आपके राइट कॉर्नर पर प्रोफाइल का ऑप्शन आपको दिख रहा है और यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर दो अकाउंट है मेरे पास, एक मेरा पर्सनल अकाउंट है और एक मेरा techsahihai के नाम से अकाउंट है। तो अभी मैं आपको पहले techsahihai वाला अकाउंट डिलीट करके दिखाऊंगा और उसके बाद उसको रिकवर करके दिखाऊंगा, जिससे कि आपको समझ में आ जाए किस तरह से अकाउंट आप रिकवर कर सकते हैं। तो डिलीट कैसे करना है उसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है। आपको राइट कॉर्नर पे जाना है थ्री लाइंस पे, इसके बाद आपको जाना है अकाउंट सेंटर वाले ऑप्शन पे। अकाउंट सेंटर वाले ऑप्शन पे जैसे ही आप जाएंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा डाउन स्क्रॉल करना है अकाउंट सेटिंग वाले सेक्शन में, और यहाँ पर जो पर्सनल डिटेल वाला ऑप्शन है वहाँ पर क्लिक कर लेना है। इसमें सबसे लास्ट में ऑप्शन है अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल, तो यहाँ पर सिंपल आपको क्लिक करना है। यहाँ पर लास्ट वाला जो ऑप्शन है डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर जो अकाउंट हमने डिलीट करना है वो सेलेक्ट करना है। तो अभी हम techsahihai वाला अकाउंट यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर इसको दो ऑप्शन हमारे पास आएंगे, डीएक्टिवेट अकाउंट और डिलीट अकाउंट। तो हमने डिलीट करना है तो सिंपल डिलीट पे चेक मार्क कर लेंगे और कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पर हमको को, कोई ऑप्शन देना है कि क्यों हम अकाउंट अपना डिलीट करना चाह रहे हैं। तो सिंपल हम यहाँ पर कोई भी एक ऑप्शन दे देंगे और कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। प्राइवेसी ऑन इंस्टाग्राम ये पेज हमारे पास ओपन होगा, यहाँ पर भी हमने सिंपल कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। इसके बाद हमने यहाँ पर अपना पासवर्ड डालना है, जो भी हमारा पासवर्ड है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने पासवर्ड एंटर कर दिया है। अब सिंपल हम क्लिक करेंगे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे। जैसे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कंफर्मेशन के लिए हमारे पास नया पेज ओपन हो जाएगा और सिंपल हमको यहाँ पर डिलीट अकाउंट पे क्लिक करना है। जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमारा अकाउंट जो है वो डिलीट हो जाएगा। तो हम क्लिक कर देते हैं डिलीट अकाउंट पे, थोड़ा सा वेट करेंगे।
तो ये देखिए हमारा अकाउंट जो है लॉग आउट हो चुका है, डिलीट हो चुका है और हम स्विच हो गए हैं अपने पर्सनल वाले अकाउंट पे। देखिए अभी यहाँ पर आपको सिर्फ एक ही अकाउंट दिख रहा है। तो अब हम इसको रिकवर कैसे करेंगे? रिकवर करने के लिए पहला आपको पॉइंट याद रखना है कि आप अपना अकाउंट रिकवर सिर्फ थर्टी डेज़ के अंदर कर सकते हैं। जैसे ही थर्टी डेज़ कंप्लीट हो जाएंगे उसके बाद आप अपना अकाउंट रिकवर नहीं कर सकते हैं। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको सिंपल यहाँ पर ऐड Instagram account पर क्लिक करना है। अगर आपके पास एक ही अकाउंट है और वो आपने डिलीट कर दिया है तो सिंपल आप लॉग आउट हो जाओगे और लॉगिन वाला पेज आपके सामने आ जाएगा। और मेरे पास जैसे कि दो अकाउंट थे तो मैं यहाँ पर ऐड इंस्टाग्राम वाले अकाउंट पर क्लिक कर लूँगा। इसके बाद क्लिक करूँगा लॉगिन इनटू एग्जिस्टिंग अकाउंट। तो नया अकाउंट हमने नहीं बनाना है, एग्जिस्टिंग को ही लॉगिन करना है। तो यहाँ पर देखिए दो अकाउंट है हमारे पास, techsahihai और आई Neeraj जोशी। तो techsahihai वाले अकाउंट को सिंपल हम टैप करेंगे लॉगिन वाले ऑप्शन पे, तो यहाँ पर हमको एरर मिलेगा इनवैलिड पैरामीटर। तो इसको हम करेंगे डिसमिस और नीचे आएंगे। नीचे देखिए आपको दिख रहा है switch account and sign up. तो सिंपल आपने स्विच अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे स्विच अकाउंट पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हम लॉगिन वाले पेज पर आ जाएंगे और सिंपल हमने यहाँ पर अपने उस अकाउंट को लॉगिन करना है जो हमने डिलीट किया था। यहाँ पर मैंने क्लिक कर लिया और यहाँ पर आप यूज़र आईडी, ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर तीनों चीज़ में से किसी भी एक से यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन आ चुका है want to keep this account. तो इस अकाउंट को हमने यूज़ करना है। तो सिंपल कीप अकाउंट पर जैसे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर लॉगिन हो जाएगा। आ, कई बार क्या होता है, अगर आप चार पाँच दिन के बाद या दो दिन के बाद, एक दिन के बाद लॉगिन करते हैं तो यहाँ पर कीप अकाउंट करने के बाद भी आपका लॉगिन नहीं होगा। तो सिंपल आपने क्या करना है, आपने यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप अपना यूज़र आईडी डालेंगे उसके बाद आपने सिंपल फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करना है और अपना पासवर्ड नया बना लेना है, तो आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। कीप अकाउंट पर हम जैसे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा यहाँ पर हम वेट करेंगे तो ये देखिए हमारा जो अकाउंट है वो ओपन हो चुका है। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखो techsahihai वाला अकाउंट मेरा यहाँ पर चल रहा है, दोनों अकाउंट आ चुके हैं। अभी सिंपल कीप अकाउंट पर क्लिक करके ही हमारा अकाउंट जो है ओपन हो गया। वो इसलिए क्योंकि अभी जस्ट हमने अकाउंट डिलीट किया था। लेकिन अगर आपने एक दो दिन बाद आप करेंगे तो हो सकता है कीप अकाउंट से आपका लॉगिन ना हो, तो आपको सिंपल फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करके नया पासवर्ड क्रिएट करना है ओ टी पी के थ्रू और आप लॉगिन हो जाओगे। तो गाइज़ ये था हमारा आज का वीडियो। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो यार वीडियो को लाइक किए हुए बिना बिल्कुल मत जाइए, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर दीजिए, क्योंकि इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस लेकर मैं आप सबके सामने आता रहता हूँ। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। Till then good bye.